स्वागत है आपका नई धारा रेडियो की एक और पॉडकास्ट श्रृंखला में। यह श्रृंखला नई धारा के संस्थापक श्री उदय राज सिंह जी के साहित्य को समर्पित है। इस पॉडकास्ट में आप सुनेंगे उदयराज जी द्वारा लिखी कहानियाँ, संस्मरण व लेख। सुनना ना भूलें नई धारा रेडियो पर।
आइए आज सुनते हैं संस्मरण। मुंशी बंगाल लाल भाग्यशाली, मुंशी बंगाल लाल महाभारती तथा रामकिसनु नाऊ। ये तीनों व्यक्ति भी सूर्यपुरा में ही जन्मे। उनकी लीला भूमि भी वही रही और अंत में अपनी लीला समेट वहीं से चले भी गए। मुंशी बंगाल लाल अपने को बहुत भाग्यशाली मानते थे, इसलिए कि उन्होंने सोहराई यानी दिवाली के जुए में अंत अंत तक अपनी गोटी लाल ही की। एक से एक विकट जुआरी अपनी अपनी किस्मत की आजमाइश उनकी जवानी के दिनों से ही करते रहे, मगर सभी उनसे हार कर ही दूसरे दिन भोर होने से पहले ही मुँह छिपाकर अपने अपने गाँव भाग गए। कोई भी उनसे बाजी लगा ले, मगर उनके चौपड़ पर सभी की गोटी पिट ही जाती। दशहरे के बाद ही गाँव में सरगर्मी छा जाती। सभी की जबान पर यही चर्चा रहती। देखिए, इस साल बंगाल बबुआ गाँव की इज़्ज़त रखते हैं या नहीं? तुम भी क्या बकते हो रमज़ान मियाँ? चाचा आज तक तो हारे नहीं, फिर इस साल क्यों हार जाएँगे? क्यों रे ठेगू? हाँ भैया, मेरे अंदर का राम भी तो यही बोल रहा है। बाबा कभी हारी है ना, कोई कतनो चतुराई कर ले। अंत में इतना कहकर गाँव के प्रसिद्ध शहनाई वादक मुसद्दी मेहतर ने भी मुहर लगा दी। अरे अब कोई क्या कहे, मुसद्दी चाचा ने तो सबके मुँह की बात बटोर कर एक साथ ही कह दी। कुछ इसी तरह की चर्चा आपस में मिलते जुलते गाँव के हर नुक्कड़ पर हो रही है। दिवाली के दिन किसी के दालान में जुआ जमा है। मुंशी बंगाल लाल फुल फॉर्म में है। धुली हुई मलमल की दुपल्ली टोपी, उसी पर गोलादार कुर्ता और खूब साफ़ धुली धोती भी। मुख में पान के बीड़े, आँखों में सुरमा। एक लकड़ी के छोटे ही कद के मुंशी बंगाल लाल के पीछे उनके हिमायतियों का दल बैठा है। दूसरी ओर प्रतिद्वंदी का दल बैठा है और तीसरे दल का काम है कि हर चाल की हार जीत की खबर क्षण क्षण गाँव भर में पहुंचाता रहे। मुंशी जी हर चाल पर पैसे का रेट बढ़ा देते हैं। उधर प्रतिद्वंदी की आँखों के सामने जलती हुई दीप मालिका नहीं, सुबह में बुझे हुए दीपों के तेल को चोंच से पीकर उन दीपों को नीचे फेंकते हुए कौओं का दल दिखाई देने लगता है। भोर होते ही छोटे बाबूजी झाड़ू देते हुए मुसद्दी मेहतर से पहला सवाल यही पूछते हैं, काजी मोसद्दी, राते बंगाल के का खबर बा? ठीक खबर बा, एक हजार से जीत गईलन, पर साल सात सौ रहे, ए साल तीन सौ ज्यादा। वाह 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 रे हमार बंगाल। इधर कोने में छिपे हुए हम बालक उधर ही कान लगाए हुए हैं। बंगाल बाबा की जीत की खबर पाते ही खुशी से कूदने लगते हैं। किसी के बंगाल बाबा, किसी के बंगाल चाचा, किसी के बंगाल भैया, किसी के बंगाल बबुआ और किसी के सिर्फ बंगाल की जीत की खबर गांव में भोर से ही बिजली की तरह फैल गई है और अब वो कितने ही दिनों तक चर्चा का विषय बने रहेंगे। और उधर शोहरत से बेलौस बंगाल बाबा भोर तड़के ही स्नान पूजा करके गढ़ पर अपनी ड्यूटी पर हाजिर हैं और सात का घंटा लगा रहे हैं। आज भारत में ही नहीं सारे विश्व के शहरों में जुआ खुलेआम क्लबों में, घरों में, कैंटीनों में खेला जा रहा है तो बंगाल बाबा की बहुत याद आती है। काश आज वो जीते होते तो उनके भाग्य ने उन्हें विश्व प्रसिद्ध बना दिया होता। मुंशी बंगाल लाल की दूसरी सिफत ये थी कि वो किसी भोज भात में सौ सवा सौ फुलौरे गटक जाते। उनका पेट तो पीठ में सटा था, मगर उनकी पाचन शक्ति इतनी तेज थी कि सौ सवा सौ फुलौरे दबाकर जब वो हाथ मुंह धोकर मगही पान के बीड़े और जाफरानी पीली पत्ती का जर्दा गाल तले दबाते तो उनकी जठराग्नि दुगने फोर्स से काम करने लगती। बंगाल बाबा एक बड़ा रुमाल पॉकेट में नहीं कंधे पर रखते और उसी से ओंठों पर की पान की पीक पोंछते जाते। कभी वो बैठते नहीं थे, बराबर लकड़ी की चट्टी चटकाते गढ़ के फाटक पर चहलकदमी करते रहते। चौबीस घंटों में एक बार मेरे परिवार के प्रति अपनी वफादारी व्यक्त करते हुए ज़रूर सुना देते। स्वर्गीय राजा साहब यानी बबुआ के दादाजी को मुखाग्नि बनारस में मैंने ही दी थी। हमारे परिवार में ये बड़ी बुरी परंपरा थी कि किसी मृतक को मुखाग्नि घर का सदस्य न देकर बिरादरी का कोई अन्य व्यक्ति देता था। इससे क्या अंधविश्वास जुड़ा हुआ था मुझे पता नहीं चला, मगर इस परंपरा को मेरे पिताजी ने तोड़ दिया। वो अंधविश्वासों का बड़ा मखौल उड़ाते थे। उन्होंने ही पहले पहल अपनी दादी को मुखाग्नि दी थी। इस बंगाल लाल के समकालीन थे एक दूसरे मुंशी बंगाल महाभारती। सर पर सदा गांव के रंगरेजों की रंगी हुई पीले रंग की पगड़ी, बदन में चुस्त मिर्जई जिससे उनकी छिपी तोंद उजागर हो उठती, कमर में धोती जिसकी एक किनारी एक पांव की फिल्ली छूते हुए दूसरे ठेहुने को चूमती, नंगे पांव कभी कभार चमरुआ जूता पहन लेते, होठों पर पान की लाली के साथ ही साथ सबल सिंह चौहान की महाभारत की पद्यात्मक कथा की पंक्तियां सदा नाचती रहती। बीवी एक बेटी छोड़कर जवानी में स्वर्ग सिधार चुकी थी।
इसलिए बेढब जवानी के दरिया को काबू में रखने के लिए उन्होंने किसी परकिया का सहारा ले लिया था। पहले तो वो चुप चुप कर, छिप छिप कर दूसरे घर में रहती, मगर जब वो बेटी के कन्यादान का पुण्य कमा चुके तो वो परकिया स्वकिया की तरह उनके घर में आकर रह गई और एक तरह से उन्होंने ठीक ही किया। बुढ़ापे में तेल पानी, खाना पकाने खिलाने का काम कौन करती? फिर गांव वाले भी इस मामले में बड़े दरिया दिल होते हैं, किसी की बेबसी पर तरस खाकर उसे समाज में अपना लेते हैं। महाभारती जी की एकमात्र आमदनी है प्रतिदिन टांग घसीटते दो कोस चलकर विक्रमगंज रजिस्ट्री ऑफिस जाना और खरीद फरोख्त, कर्ज, मनी, मकफूला, बख्शीशनामा इत्यादि का मसौदा लिख देना। इस काम में वे माहिर थे और इससे दो प्राणियों के जीने का खर्च निकल आता। मैं बंगले पर पंसेना यानी गुलमोहर की छाया में बैठा हूँ। मुंशी बंगाल लाल महाभारती पहुँचते हैं। आइए आइए बैठिए, कहिए कैसे आना हुआ? मैंने बगल में ही बैठाते हुए पूछा। मैं बाजार जा रहा था, देखा आप सामने बैठे हैं, सोचा एक क्षण बैठकर शकुनी वाला वो प्रसंग पूरा कर दूं। उस दिन आधे पर ही छोड़ देना पड़ा था, आरा से कोई मेहमान आ पहुंचे थे। वाह, जरूर सुनाइए। महाभारती जी वही प्रसंग फिर छेड़ बैठते हैं। उन्हें पूरा महाभारत कंठस्थ है और उनकी सबसे बड़ी खूबी यही है कि किसी भी प्रसंग को पूरी रोचकता के साथ भोजपुरी में ही सुना देते हैं और बीच-बीच में सस्वर पाठ भी करते जाते हैं, अंग अंग नचाकर एक अनोखी भंगिमा के सहारे। फिर वे केवल इतिहास ही नहीं, उसकी बारीकियों को, उसमें छिपे रहस्यों को भी बताते चलते। उफ, उनकी खनक भरी आवाज़, उसी की लय पर अपने हाथ और सर को जो वो हिलाते, वो कहानी की रोचकता में जान डाल देती। दो घड़ी बाद कथा समाप्त होती है, तब भी मुंशी बंगाल लाल वहीं इत्मीनान से बैठे रहते हैं। मैं अन्य लोगों से बातें करता हूँ। फिर महाभारती जी से पूछता हूँ, कुछ और काम है? वो मुझे अलग ले जाकर विनीत स्वर में कहते हैं, मालकिन बहुत तंग कर रही हैं, उनकी साड़ी फट गई है, तार तार हो गई है, मदद कर दें। कितने में काम चल जाएगा? सिर्फ पाँच रुपए में। मैं छिपाकर उन्हें पाँच रुपए दे देता हूँ। वो प्रसन्न हो चले जाते हैं। एक दिन महाभारती जी स्कूल के खेल के मैदान में पहुंच जाते हैं। मैं शिक्षक वृंद के साथ टहल रहा हूँ। वहीं वो छेड़ बैठते हैं, आप लोग वीर अभिमन्यु की वीरता की कथा मुझसे सुन लें, बड़ी ही मार्मिक है।
हाँ हाँ ज़रूर सुनाइए। वो सुनाने लगते हैं। जहाँ से भी ग्रामोफोन का रिकॉर्ड चढ़ा दीजिए, वो एक ही गीत से चलने लगेगा। इनका भी वही हाल है। जो भी प्रसंग हो, उसे उनसे कहीं से भी सुन लें। बीच बीच में पद्यों को सस्वर सुनाते जाते। किस्सा भोजपुरी में सुनाते, पद्यों को खड़ी बोली में। उसके ताल और सुर का उनका निराला अंदाज है। भीष्म पितामह की शयशैया पर पड़े सूर्य के उत्तरायण होने की प्रतीक्षा, द्रौपदी का चीरहरण, युद्ध का दृश्य, जयद्रथ वध का बखान, कुरुक्षेत्र का मैदान, सभी का वर्णन कर उनका दृश्य हू बहू खड़ा कर देते। गजब की प्रतिभा। किसी भी विद्यालय में कोई शिक्षा नहीं पाई, कैथी छोड़ नागरी अक्षर लिख भी नहीं सकते। मगर महाभारत का इतना गहरा अध्ययन और बड़े आत्मविश्वास के साथ उसकी कथा सस्वर भी सुनाने का अनोखा अंदाज। गाँव में जाने कितनी प्रतिभाएँ जन्मी और एक दिन यूँ ही मिट गई। किसी ने उन्हें जाना नहीं, किसी ने उन्हें संवारा नहीं। और वो भी कस्तूरी मृग की तरह अपनी कस्तूरी को पहचान नहीं पाए। राम किसनु नाऊ। राम किसनु नाऊ अपने खानदानी पेशे से तो कभी जुड़ा नहीं। हाँ, नाऊ का उस तरह कैंची का झोला बगल में अवश्य लटका लेता। एक अर्थ में वो अपने खानदानी पेशे से अवश्य जुड़ा हुआ था। तेल मालिश उसके ऐसा आज तक कोई न कर सका। पकी हुई गुलगुच्छा दाढ़ी, लंबी लंबी मूछें, गर्दन पर लटकती हुई बालों की जुल्फ। वो एक बूढ़े शेर के सदृश दिखता था। बड़ा भड़कीला चेहरा, मोहरा, पहलवानी शरीर भी। रामकिसनु नाऊ का काम था कि घर से छूटते ही पहले वो पोखरा पर ब्रह्मस्थान पहुंचकर अपनी बिरादरी वालों के साथ कुछ देर बैठता, फिर हमारे बंगले पर पहुँचता और पिताजी की तेल मालिश करता। पिताजी तेल मालिश एक घंटे से कम नहीं कराते और उसी समय कुछ जमींदारी का काम भी करते, कुछ पत्रों के उत्तर लिखवाते और ज़्यादा समय सुरेश कुमार जी को बैठाकर रात में चिटपुर्जों, अखबार, पत्रिकाओं के हाशिए पर लिखे राम रहीम का सिलसिलेवार लेखन सुरेश जी को बोलकर लिपिबद्ध करवाते। इस लंबे दौर में तो बूढ़े राम किशन का शरीर पसीने से लथपथ हो जाता। कुछ दिनों बाद एक जवान छोकरा उनकी तेल मालिश करता। चूँकि ये किस्सा मशहूर था कि राजा साहब की जो भी तेल मालिश करता है, वो अंत में असमय ही स्वर्ग सिधार जाता है। ऐसी कड़ी मेहनत उसे करनी पड़ती। लखन और छोटक, उनके दो जवान नौकर, जब भरी जवानी में ही मर गए तो गाँव में ये किस्सा मशहूर हो गया। पिताजी के यहाँ से छूटता तो वो छोटे बाबूजी के यहाँ पहुँचता तेल लगाने। उनको वो देह में तेल कम ही लगाता, ज़्यादातर उनके सर में जवा कुसुम तेल की चंपी करता और देह के जोड़ों का दर्द छुड़ा देने की अपनी अद्भुत कला भी उन्हें दिखाता।
उनके सर में तेल मालिश करते हुए वो एक घंटा ज़रूर ले लेता, तरह तरह से चंपी करता और उसी बीच वो गाँव भर की राजनीति, स्कैंडल यानी किसकी बीवी किसके साथ फंसी है और किसकी बेटी किसके साथ भाग गई है, किस बूढ़े ने किस जवान लड़की को लाकर शादी कर घर बसा लिया है और जमींदारी का कौन मुलाजिम सरकार की आँख में धूल झोंक कर पैसे बना रहा है, इत्यादि खुराफातों से उन्हें नमक मिर्च लगाकर अवगत करा देता। मेरे चाचा बड़े गुस्सेवार स्वभाव के थे। कभी कभी रामकिस्नु की ही जासूसी रिपोर्ट पर वो कड़ी कार्रवाई करवा देते और चोर सेंध पर ही पकड़ा जाता। इसलिए लोग बाग रामकिशन नाऊ से खौफ भी खाते। पता नहीं किसके पेट में घुसकर वो उसकी चालों का पता लगाकर दोनों सरकार के कानों में क्या मंत्र फूंकते। और रामकिशन नाऊ शोख भी हो गया था कि दोनों सरकार उसकी जासूसी पर ध्यान भी देते हैं। इसलिए ज़्यादातर वो सच ही बातें बताता और जिसने उसकी खातिरदारी में ज़रा भी कोर कसर की, उसके खिलाफ अवश्य जुल देता। यदि आज की तरह उन्नत जासूसी विभाग में वो पढ़ लिखकर ट्रेनिंग लेकर काम करता तो सचमुच खूब नाम कमाता। जासूसी के संस्कार तो उसमें बड़े गहरे थे। एक बार स्वर्गीय एम एम फिलिप आईसीएस, जो उन दिनों सासाराम के एसडीओ थे, सूर्यपुरा आए। बाबूजी ने उनसे रामकृष्ण नाऊ की तेल मालिश की खूबियों का बखान कर दिया। फिर क्या था, युवा फिलिप साहब लुंगी लपेट कर चौकी पर पड़ गए और रामकृष्ण ने उनके अंग अंग में तेल मालिश कर उन्हें तरोताज़ा कर दिया। फिलिप साहब उसके मुरीद हो गए और जब भी सूर्यपुरा आते तो रामकिशन से तेल मालिश अवश्य कराते। फिर जब वे आरा के ज़िला न्यायाधीश होकर आए तो उस समय भी पिताजी आरा आते तो उनके लिए रामकृष्ण नाऊ को भी साथ ले जाते। फिलिप साहब की तरह आरा के दूसरे ज़िला न्यायाधीश स्वर्गीय T G N Iyer ICS, जो हमारे मामा के लंदन में सहपाठी भी थे, रामकिशन नाऊ की प्रतीक्षा आरा में अवश्य करते और मेरे मामा से पूछते, मदन, तुम्हारा राजा कब आ रहा है? बहुत दिनों से मेरी तेल मालिश नहीं हुई है, उस नाऊ को बुलवाओ, अभी सूर्यपुरा खत लिख दो। रामकिशन नाऊ की बातों को सुनकर मेरा बड़ा मनोरंजन होता, क्योंकि हमारी बाल मंडली को उसका शेर की तरह का चेहरा देखकर खूब हँसी आती। और होली में गाँव के लड़के उसके घने गलगुच्छे, उसकी खसखसी दाढ़ी तथा जुल्फदार लंबे लंबे बालों को किस्म किस्म के रंगों से मेरे इशारे पर रंग देते और वो गुस्से में ढेर सारी गालियों से सबको भर देता।
इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारी यह प्रस्तुति आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अन्य पॉडकास्ट्स, वीडियो इंटरव्यूज़ आदि के लिए नई धारा को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।